नमस्कार, आदाब। मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे Nepafenac drop के बारे में, जो कि cataract यानी मोतियाबिंद के ऑपरेशन और साथ ही कुछ और कंडीशन में भी डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। जानेंगे पूरा डिटेल में इसके यूज, डोज, साइड इफ़ेक्ट के बारे में। साथ ही जानेंगे इसके पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में, जो कि आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। सबसे पहले इस आई drop के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो इस आई drop का एक्टिव कंस्टिट्यूएंट है Nepafenac. Nepafenac NSAID यानी non steroidal anti inflammatory class की दवा है, जो दर्द तथा सूजन को ठीक करता है। अगर drop में इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो 0.1% वेट बाय वॉल्यूम तथा 0.3% वेट बाय वॉल्यूम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। अब जान लेते हैं इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड के बारे में, जो कि आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, जैसे Nepalact drop, Nepaflam drop, Nepa star drop etcetera. हो सकता है आपके एरिया में किसी अन्य ब्रांड नेम से मिले या डॉक्टर कोई अन्य ब्रांड सजेस्ट करे। दोस्तों, अब जान लेते हैं इस drop के यूज के बारे में कि किन किन प्रॉब्लम में इस drop को डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। तो इस drop का यूज मुख्य रूप से cataract यानी मोतियाबिंद के ऑपरेशन में किया जाता है। सर्जरी के बाद होने वाले दर्द, सूजन तथा रेडनेस को ठीक करने के लिए दिया जाता है। मोतियाबिंद आंखों की बीमारी है जिसमें मरीज को कम दिखाई देने लगता है तथा आंख में एक सफ़ेद बिंदु दिखने लगता है। मोतियाबिंद होने पर डॉक्टर द्वारा सर्जरी किया जाता है। इस सर्जरी के बाद दर्द होता है, आंखों में सूजन हो सकता है, रेडनेस हो सकता है। तो इन सभी सिम्टम्स को ठीक करने के लिए Nepafenac eye drop दी जाती है। ओकुलर Oedema एक आंखों की बीमारी है जिसमें आंखों के पिछले हिस्से में सूजन हो जाती है, जिसमें दर्द रहता है। तो ऐसे कंडीशन में भी Nepafenac eye drop दी जाती है। अब जान लेते हैं इस drop के डोज के बारे में। तो इस drop को हमेशा डॉक्टर के सलाह से ही लेना चाहिए। इसका जो सामान्य डोज है वो है एक एक बूंद तीन बार डालने की सलाह दी जाती है। मोतियाबिंद के ऑपरेशन होने पर इसे ऑपरेशन के पहले दिन से ही लेकर चौदह दिन तक डालने की सलाह दी जाती है, जिससे कि आंखों में दर्द और सूजन कम से कम हो सके। ये drop डालने के बाद आंखों को दो से तीन मिनट तक बंद रखें, जिससे कि दवा अपना पूरा एक्शन दे।
अब बात कर लेते हैं इस drop के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो आंखों में जलन होना, चिपचिपाहट होना या आंखों में सूखापन लगना, सिर दर्द होना, नोजिया या वोमिटिंग होना, ये सब कॉमन साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं। कुछ पेशेंट में सीवियर साइड इफ़ेक्ट भी दिख सकते हैं, जैसे आंखों में दर्द बढ़ सकता है, आंखें बहुत ज़्यादा लाल हो सकती है, आंखों से पानी गिर सकता है। अगर इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बताएं। ध्यान रहे, ये drop अपने डॉक्टर के सलाह से ही ले। ये थी जानकारी Nepafenac drop के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।